हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Study Tips के यूट्यूब चैनल में स्वागत है, जहां पे आपको JPSC का Crash Course देखने को मिल रहा है, यानी कि कम समय में शानदार तरीके से तैयारी की। तो आज हम लोग बात करेंगे मुंडा शासन के ऊपर, यानी कि हमारे जो झारखंड राज्य में मुंडा शासन है उसकी व्यवस्था के अनुसार और उसकी सभी इम्पॉर्टेंट Topics के अकॉर्डिंग हम लोग डिस्कस करेंगे, जो कि एग्जामिनेशन व्यू से बहुत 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 ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और एक एक पॉइंट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती है, क्योंकि आपको इसको याद रखना होगा ताकि आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन ना छूटे। तो चलिए स्टार्ट करते, ज़्यादा लेट ना करते हुए। तो ये देखिए, सबसे पहले झारखंड मुंडा शासन व्यवस्था। दोस्तों, अगर शासन व्यवस्था की बात किया जाए तो शासन व्यवस्था होती क्या है, तो हमारे जितने भी जनजाति होते हैं, प्रत्येक जनजाति, प्रत्येक समाज, संस्कृति अपनी अपनी विशेषताएं और अपना अपना प्रशासनिक व्यवस्थाएं रखता है, ठीक है। तो उसी के अनुसार क्या होता है, हम लोग अलग-अलग व्यवस्थाओं को अलग-अलग जनजाति के रूप में, अलग-अलग समाज के रूप में हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे अगर डेफिनेशन के रूप में हम लोग जानें तो प्रत्येक जनजाति की अपनी सामाजिक, सांस्कृतिक विशेषताएं और प्रशासनिक व्यवस्थाएं हैं, ठीक है। यह व्यवस्थाएं प्राचीन काल से वर्तमान काल तक चलती आ रही है, वर्तमान तक अभी तक चलती आ रही है। इनका महत्व आज भी हर एक क्षेत्र में होता है। इन क्षेत्रों में तो देखने को मिलता है, हर एक क्षेत्र में। आप जिस क्षेत्र में रहते हो और उस क्षेत्र में अगर किसी विशेष जनजाति या विशेष समाज के लोग रहते हैं तो वो अपनी प्रशासनिक व्यवस्था अपने अकॉर्डिंग वो व्यवस्था करते हैं। तो ये हो गया प्रशासनिक व्यवस्था। और इसको पढ़ना इसलिए ज़रूरी है, सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं कि किसी भी क्षेत्र के बारे में आप अगर जानोगे तो उस क्षेत्र के, उस क्षेत्र में रहने वाले, उस क्षेत्र में रहने वाले समाज और किस तरह के जाति के लोग रहते हैं और उनकी किस तरह की व्यवस्था होती है और किस तरह का कानून होता है, इस सभी चीज़ों को हमें मद्देनजर, मद्देनज़र रखना पड़ता है। मद्देनज़र, मद्देनज़र रखते ही हम लोग को समझ में आता है कि वहाँ का समाज कैसा होगा, वहाँ का जाति कैसा होगा, वहाँ का कानून कैसा होगा, है ना। तो इसी के अकॉर्डिंग हम लोग मुंडा शासन व्यवस्था भी पढ़ेंगे, यानी कि मुंडा जो जनजाति है इनके शासन व्यवस्था में क्या-क्या विशेष चीज़ या विशेष आपको देखने को मिलेगा और वो कौन-कौन सा पॉइंट है जो कि आपके एग्जामिनेशन व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मुंडा शासन व्यवस्था। munda janjati झारखंड में कोलेरियन समूह की एक सशक्त एवं शक्तिशाली जनजाति है। आपको याद रखना है, जो जो पॉइंट मैं बताऊंगा सिर्फ उतना ही याद रखना है। आपके एग्जाम की अधिकतर जो भी, अ, पॉइंट्स है वो आपके कवर हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। आप सिर्फ उस पॉइंट को याद रखेंगे या नोट कर लेंगे, या इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम लिंक पे ज्वाइन करके आप फ्री ऑफ कॉस्ट इसका पीडीएफ ले सकते हैं। इसी पीडीएफ को मैं दे दूंगा, ठीक है। मुंडा जनजाति झारखंड में कौन से समूह से जुड़े हुए हैं? तो वो कोलेरियन समूह, ठीक है। कोलेरियन समूह की एक सशक्त एवं शक्तिशाली जनजाति है, याद रखिएगा। इसमें सबसे पॉइंट आपका जो इंपॉर्टेंट है वो कोलेरियन समूह, ठीक है। इसे प्रजाति दृष्टि से प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड में रखा जाता है, याद रखने की ये बातें हैं आपकी। जितनी भी यहाँ लाइंस हम लोगों ने लिया है बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइंस हम लोगों ने लिया है, ठीक है। प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति में इसका प्रजाति कौन सा है? तो प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड है, ठीक है। और इसका समूह कौन सा है? तो वो कोलोनियन समूह है। तो यहाँ दो पॉइंट आपका, दो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आई। तो इसके बाद बात आई कि इस ये जो मुंडा जनजाति है इनका रहने का स्थान यानी निवास स्थान कहाँ पे विशेषतर है, ठीक है। प्रत्येक जनजाति की अपनी निवास स्थान विशिष्ट रूप से कहीं ना कहीं व्यवस्थित रहती है। तो इस जनजाति का मेन रूप से कहाँ पे ये बिलोंग करते थे, कहाँ से ये रहते थे, कहाँ से ये आए, उनके बारे में। तो देखिए हिस्ट्री में जो इसके बारे में बहुत से विद्वानों ने अपना तर्क दिया, बहुत से मत भेद साबित हुए, कुछ विद्वानों का कुछ और कहना, कुछ विद्वानों का कुछ और कहना है, है ना। तो इसके बारे में कुछ कुछ जो धारणाएं हैं, कुछ मतभेद हैं, उसके बारे में यहाँ पे हम लोग बात करते हैं। कुछ विचारधाराओं के अनुसार कि ये भूमि तिब्बत को माना जाता है, इसका जो मूल भूमि है उसको तिब्बत को माना जाता है, यानी कि तिब्बत के साइड के इस जनजाति को माना जाता है कि वहाँ पे ये पहले रहा करते थे और अभी भी वहाँ पे स्थित है। जबकि कुछ विचारधाराओं के अनुसार हुआ ये हम बात पता चला कि दक्षिणी पश्चिम से चलकर आर्यों के दबाव में, मतलब आर्यों के दबाव में ये वहाँ से पलायन कर गए और वहाँ से निकल गए और धीरे धीरे ये झारखंड के क्षेत्रों में इनका प्रवेश होना शुरू हो गया या प्रारंभ हो गया, ठीक है। तो कुछ विचारधाराओं का मानना है कि तिब्बत से ये आए हैं या तिब्बत में इनका वास स्थान है, ठीक है। और कुछ का मानना है कि ये दक्षिण पश्चिम से चलकर आए हैं और वो आर्यों के दबाव से वहाँ से पलायन कर गए, ठीक है, और झारखंड क्षेत्र में इनका धीरे धीरे प्रवेश हुआ। तीसरा विचारधारा के अनुसार ये माना जाता है कि दक्षिणी पूर्वी भाग झारखंड में प्रवेश किए तथा असुर जनजाति को पराजित किए। देखिए एक और जनजाति का यहाँ पे नाम आ रहा है, हम लोग इसके बारे में भी कोई वीडियो में हम लोग देखेंगे, कोई भी वीडियो क्लास में। असुर जनजाति को पराजित किया, यानी कि झारखंड प्रदेश में, यानी कि झारखंड में असुर जनजाति रहा करते थे और अभी भी है, तो इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। उनको पराजित करके उनका निवास स्थान पे ये झारखंड पे अपना अधिकार स्थापित कर लिए। पहले के ज़माने में होता था या पहले ये सब विचारधाराएं होती थी कि अगर आप किसी समूह से बिलोंग करते हैं, अगर किसी भी समूह से आप बिलोंग करते हैं तो क्या होता है, आपका एक डेफिनेट एरिया हो जाता है, आप उस एरिया में अपना समूह के साथ आप रह सकते हैं। तो जैसे पहले होता था कि अगर कोई और समूह अगर इनके पास आता है तो उनका वो सहयोग नहीं करते थे बहुत सारे, क्योंकि सभी को डर रहता था कि ये किस लिए आए हैं, किस रीज़न से आए हैं, ठीक है। पहले उतनी इंटेलिजेंसी नहीं थी कि सब लोग सावधान, क्योंकि उतना तरह तरह का मतलब उतना शब्दकोश भी नहीं था जो लोग आपस में समझा पाए। तो इसके लिए हम क्या होता था कि इन दोनों के बीच में मतभेद होने के कारण क्या हो जाता था, ये लोग आपस में ही लड़ लेते थे, जो जीत जाता था उसका लैंड वो एक्वायर कर लेते थे, है ना। इस तरह का राजा महाराजाओं के कार्यकाल से ये सब स्टार्ट हो गया है, ठीक है। आते हैं आगे बात देखते हैं, तो इसकी भाषा से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उससे आपको देख लेते हैं, जो कि आपके एग्जामिनेशन के दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। मुंडा जनजाति को अपनी भाषा मुंडारी कहते हैं। मुंडा जनजाति की अपनी भाषा है जिसे मुंडारी कहते हैं। याद रखना है आपको, कोई टफ चीज़ नहीं है, मुंडा से मुंडारी बन गया, ठीक है, ठीक है। यह भाषा ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार के अंतर्गत आता है। ये जो मुंडारी भाषा है ये कौन से परिवार के आता है, भाषा परिवार? तो Austro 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 Asiatic Asiatic Austro Asiatic भाषा परिवार। ये सब भाषा परिवार होता है, कुछ कुछ परिवार के अंदर में कुछ कुछ भाषाएं रहती है, तो उसके लिए ऑटो ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार के अंतर्गत में इनकी भाषा आती है मुंडारी। याद रखना है आपको, आपसे क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है इससे। जेएसएससी और JPSC दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि मुंडा की जो भाषा है उनको क्या कहा जाता है, तो मुंडारी कहा जाता है। ये भाषा किस परिवार के अंतर्गत आती है, तो आपको आंसर दे देना है ऑस्ट्रो एशियाटिक, ठीक है, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, ये दोनों पॉइंट आपको याद हो गया। तीसरा पॉइंट है, यह जनजाति मुख्य रूप से झारखंड के रांची, खूंटी, हजारीबाग, गुमला, सिमडेगा, गिरिडीह, सिंहभूम, संथाल परगना में पाई जाती है। ये इस तरह का क्वेश्चन बहुत बार देखा गया है कि जो भी निवास स्थल है, निवास स्थल से क्वेश्चंस आते हैं। जैसे आपसे पूछ लिया जाएगा कि मुंडा जनजाति जो है इनमें से किस स्थान से बिलोंग करते हैं, और आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप का सिटीज़ दे दिया दिया जाएगा, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का आपका डिस्ट्रिक्ट्स दे दिया जाएगा, है ना। आपको वहाँ से आंसर आपको चूज करना है, और ये आप तभी चूज कर पाओगे जब आप इसको आराम से जानोगे या देखोगे कि इसकी किस किस जिले में राज्य के इनका मतलब वास है, कहाँ कहाँ ये रहते हैं, ठीक है। तो ये तीनों पॉइंट आपको कंफर्म हो गया, ठीक है।
मुंडा मुंडा अपनी भाषा को होडो जगर कहते हैं। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और क्वेश्चंस ये सब आया हुआ है। जितना भी पॉइंट्स हम लोगों ने यहाँ पे नोट करके आपको बता रहा हूँ, जितना भी पॉइंट्स यहाँ पे हैं वो क्वेश्चंस लगभग आए हुए क्वेश्चंस है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मुंडा अपनी भाषा को क्या कहते हैं? होडो जगर, होडो जगर कहते हैं, ठीक है। मुंडारी की भाषा है इनकी, उस भाषा को इन्होंने होडो जगर कहा है, ठीक है। और ये किस भाषा परिवार से आते हैं? तो ऑस्ट्रो एशियाटिक से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं मुंडा गांव के तीन विशेष स्थल है। विशेष स्थल के बारे में पूछा जाता है, गांव में विशेष स्थल जो होता है सरना, यह स्थान है। देखिए कुछ कुछ विशेषता के अनुसार वो लोग क्या करते हैं, स्थल को चेंज करते हैं। जैसे यहाँ पे पूजा का होगा, यहाँ पे खेल कूद का होगा, यहाँ पे कुछ पंचायती राज का मतलब कुछ आपसी मामले सुलझाने के होंगे। तो अलग अलग व्यवस्था के अनुसार अलग अलग इन लोगों ने नामांकन भी किया है यहाँ पे, ठीक है। तो एक सरना है, ये ग्राम देवता निवास करते हैं सरना, ठीक है। सरना क्या होता है? जहाँ इनका ग्राम देवता निवास करते हैं उस स्थान को हम लोग सरना कहते हैं। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा इससे, ठीक है, कि ग्राम देवता जहाँ निवास करता है मुंडा जनजाति में, उस जगह को क्या कहा जाता है? सरना कहा जाता है। आपको आंसर याद रखना है। अखाड़ा, अखाड़ा से आपको समझ में आ रहा है लड़ाई कुछ मारपीट का ऐसा होता है ना, लेकिन यहाँ पे देखिए क्या होता है, जहाँ पे पंचायत की बैठक होती है और रात्रि में क्या होता है, युवक युवती एकत्र होकर वहाँ पे नाचते हैं और गाते हैं, मतलब मनोरंजन करते हैं वो लोग, ठीक है। शाम के पहर में, रात्रि के पहर में ये लोग वहाँ पे एकजुट होते हैं और अपने समाज के साथ, अपने जितने भी वहाँ पे लोग रहते हैं सब एक दूसरे के साथ वहाँ पे कुछ गीत संगीत का वहाँ पे आनंद लेते हैं। तो अखाड़ा का मतलब ये नहीं समझना है, आपके ऑप्शन में ये भी दिया रहेगा कि कहीं लड़ाई मारपीट का ऐसा कुछ, तो जो भी आपसी मुद्दे होते थे पंचायत में उसकी बैठक होती थी और उसको वहाँ पे सुलझाया जाता था। तीसरा स्थल है आपका शासन, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, शासन जो कि समाधि स्थल होता था, याद रखिएगा। समाधि स्थल को क्या कहा जाता था? शासन, जहाँ पे शव को दफनाया जाता है, ये सब होता है, समाधि स्थल उसी को कहा जाता है, ठीक है। और समाधि स्थल पर क्या कहा जाता है, एक पत्थर का सील वहाँ पे आ, क्या होता है, जहाँ पे दफनाया जाता है उसके ऊपर में एक पत्थर का इस तरह का सील लगा दिया जाता है, ठीक है। और उस सील को क्या कहा जाता है, उसको शासनदारी कहते हैं। इस सील को क्या कहा जाता है, ये जो सील यहाँ पे लगाया है इसको कहा जाता है शासन, शासनदारी। इसको क्या कहा जाता है, शासनदारी, ठीक है, याद रहेगा आपको। आगे बढ़ते हैं, मुंडा जनजाति गांव में युवा गृह को गति ओढ़ा कहा जाता है, युवा गृह को गति ओढ़ा जा, कहा जाता है, ठीक है। तो ये सब पॉइंट बहुत ही ज़्यादा आपको मदद करने वाले आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। आप कभी भी आप प्रीवियस ईयर उठा के देख लो, आप आपको इससे बहुत सारे क्वेश्चन मैच हो जाएंगे। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट और भी कुछ देखते हैं। इसके आजीविका जो कि हमारे मुंडा जनजाति से जुड़ी हुई है, उससे कुछ आजीविका से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, उस चीज़ के बारे में यहाँ पे पॉइंट आउट किया गया और उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। झारखंड क्षेत्र में जब मुंडाओं का प्रवेश हुआ तो आजीविका के लिए वनों को साफ सुथरा कर कृषि कार्य में लगे करने लगे और स्थायी निवासी के रूप में झारखंड में बस गए। ऑब्वियसली सब बात है, जब पहली बार कोई प्रवेश करेंगे तो वो बिजनेस के माध्यम से ये लोग जनजाति उतना तभी आ, मतलब आगे नहीं थे, तो वो क्या करेंगे, वनों का ही साफ सुथरा करने में उन्होंने ध्यान दिया और वनों से ही उन्होंने कृषि भी करना सीखा। साफ सुथरा किया, अपना रहने का स्थान बनाया सबसे पहले तो साफ सुथरा करके। ठीक है, साफ सुथरा करने का ये मतलब कि जो जंगल में पेड़ वगैरह झाड़ियाँ वगैरह, वो वहाँ पे उन्होंने अपना एक जगह बनाया जहाँ पे वो रह सके। फिर अपना खेत खलियान का भी एक जगह उन्होंने क्रिएट किया जहाँ पे अपने लिए कृषि वो कर सके, है ना। और धीरे धीरे जब वो ये सब करने में माहिर हो गए या धीरे धीरे करने लगे तो धीरे धीरे वो झारखंड में ही स्टेबल हो गए या बस गए। ठीक है, उनका बनाया गया खेत को खूंटकट्टी कहा जाता है। खेत और उसका बसाया गांव खुटकट्टी गांव कहे जाने लगा। ठीक है, याद रहेगा। उसका जो बनाया गया खेत है उसको खुटकट्टी खेत और उसका बसाया गया गांव खुटकुट्टी गांव कहा जाने लगा, याद रखिएगा। ठीक है, खेत बनाने वाला क्या है, खूंटकट्टीदार कहने लगे। ठीक है, खूंट का तात्पर्य यहाँ पे बता दिया गया कि एक परिवार है, यानी कि एक परिवार मिलकर इन्होंने खेत का निर्माण किया, गांव का निर्माण किया। ठीक है, तो खूंट कट्टीदार किनको कहा जाता था, जो कि खेत को बनाते थे, खेत को बनाने वाले को खूंट कट्टीदार कहा जाता था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक पॉइंट समझ में आ गया कि खूंट का जो तात्पर्य है, खूंट का जो तात्पर्य है वो होता है परिवार। परिवार, परिवार में क्या होता है, आपस में लोग एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और आपस में लोग मिलजुल कर रहते हैं, वही उसको सपोर्ट करते हैं। ठीक है, आगे जाते हैं। कहा जाता है कि उस समय प्रशासनिक व्यवस्था खूंट कट्टीदार व्यवस्था थी, यानी कि कौन सी खूंट कट्टीदार व्यवस्था थी, जो कि खेत बनाने वाले होते थे, उन्हीं का एक व्यवस्था वहाँ पे माना जाता था, प्रशासनिक व्यवस्था। ठीक है, इस व्यवस्था में प्रत्येक परिवार अपने जंगल और जमीन का मालिक होता था। प्रत्येक परिवार अपने जंगल और जमीन का, उनका जितना भी हक था, मान लीजिए वो अपने लिए इतना जमीन साफ की है तो उसमें उन्होंने खेती करना स्टार्ट किया तो वो जमीन उनके नाम हो गया, यानी कि वो उनका मालिक हो गए।
ठीक है, पहले तो वैसा कुछ रजिस्ट्रेशन वगैरह का चलता नहीं था, तो वो क्या होता था, वो लोग मान लेते थे कि ये ज़मीन इस परिवार का है और इसी से ये खेती करेंगे, कृषि करेंगे और इसी से ये अपना जीवन आजीविका चलाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जनसंख्या बढ़ने के कारण जगह में कमी होने लगी। ऑब्वियसली सब बात है कि जनसंख्या जैसे जैसे बढ़ेगा तो उनको ज़्यादा खेती करनी पड़ेगी, उनको रहने का व्यवस्था ज़्यादा चाहिए होता है, है ना। और ये सब जो भी व्यवस्था है क्या होगा आपके लिए, उसके लिए ज़्यादा जगह की ज़रूरत पड़ने लगेगी, है ना। तो जगह कमी होने लगी और खुट्टीदारों ने आसपास में ही नए नए गांव बनाने लगे। जब एक छोटा सा समूह था तो वो तो लिमिटेड एरिया में आराम से रह लेते थे, लेकिन धीरे धीरे जैसे आपके जनसंख्या में वृद्धि हुई वो आपस में ही और बड़े बड़े क्षेत्रों में जंगल की सफाई शुरू कर दिया और वो एक धीरे धीरे समाज से एक गांव में वो परिवर्तित हो गया। अलग अलग नियर बाय एक छोटा छोटा गांव बनाने लगे वो लोग। ठीक है, यह गांव नए हुए जरूर, किंतु इन गांवों की सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक और राजनीतिक व्यवस्थाओं का संचालन उसी पैतृक खुट्टीदार गांव से ही होता है। देखिए कितनी बड़ी बात यहाँ पे बोली गई है। जो खुट्टीदार व्यवस्था हुई वो जितना भी गांव बना सबका संचालन वही खुट्टीदार व्यवस्था ही करेंगे, जितना भी गांव आप बना रहे हो, है ना। क्योंकि आप कोई भी जगह में जा रहे हो आपको फिर वहीं पे पंचायती करने के लिए वहीं पे आना पड़ेगा। आपको कोई भी मामला प्रशासनिक व्यवस्था कुछ भी सुलझाना होगा आपका वही खुट्टीदार गांव से ही आपके लिए वहाँ पे होना है। ठीक है, आगे आते हैं और भी शासन व्यवस्था में कुछ थोड़ा सा है उसको देखते हैं। मुंडा जनजाति की शासन व्यवस्था में मुंडा प्रशासन व्यवस्था कहा जाता है। ठीक है, मुंडा प्रशासन व्यवस्था इसके शासन व्यवस्था को कहा जाता है। प्राचीन काल से यह शासन व्यवस्था चली आ रही है। ठीक है, अभी भी है इस शासन व्यवस्था का, अभी भी चलता है। इसके द्वारा मुंडा अपने समाज में घटित सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक मामलों का निपटारा करते हैं। ये जो भी सामाजिक व्यवस्थाएं होती है, जो भी शासन व्यवस्थाएं होती है, उसमें इस तरह के इस तरह के सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाता है वहाँ पे। ठीक है, तो ये सामाजिक से रिलेटेड हो गया या धार्मिक से या आर्थिक से या किसी अन्य तरह का भी कोई भी मामला हुआ तो उनका भी निपटारा वहीं पे होता है। ठीक है, अभी आते हैं आगे। शासन व्यवस्था की सबसे छोटी इकाई गांव है। देखिए हम लोगों ने अभी पढ़ा कि अलग अलग गांव का इन्होंने निर्माण कर लिया, अलग अलग गांव का, और सभी को हैंडल कौन कर रहे थे, तो आपके खुट्टीदार, खुट्टीदार ये जो थे यही क्या कर रहे थे इसमें, यहाँ पे सभी को हैंडल कर रहे थे, यहाँ से यही शासन व्यवस्था दे रहे थे। तो सबसे छोटी इकाई क्या होगी, एक गांव हो गई, है ना। तो इसको समझ लीजिए, ठीक है, समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। गांव के प्रधान को मुंडा कहा जाता है। ठीक है, याद रखिएगा, गांव के प्रधान को मुंडा कहा जाता है। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं, गांव की शासन व्यवस्था में इसकी केंद्रीय भूमिका है। मुंडा का सहायक पाहन होता है। जो सहायक होते हैं इनका, जो मुंडा शासन या प्रधान का जो सहायक करते हैं उनको पाहन कहा जाता है। ठीक है, गांव के प्रधान हो गए मुंडा, और मुंडा का जो सहायक हुए यानी कि असिस्टेंट, उनको पाहन बोला जाता है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। मुंडा की गैर मौजूदगी में पाहन ही अपने गांव का सारा काम करता है। यानी कि वो मतलब मान लिया असिस्टेंट है तो जब वो एब्सेंट रहेंगे तो उनके जगह में वो रहेंगे, है ना, उनके जगह में वो काम करेंगे। ठीक है, मुंडा और पाहन के सहायक को महत्व, का सहायक महत्व होता है। यानी कि पहला नंबर में मुंडा हो गए सबसे ज़्यादा हेड, उनके नीचे में असिस्टेंट हो गया उनका पाहन, पाहन, और उनके नीचे रहते हैं फिर तो उनको महतो कहा जाएगा। ठीक है, यानी कि अगर ये एब्सेंट रहेंगे तो पाहन इनके जगह में शासन करेंगे या उनको व्यवस्था देंगे, शासन व्यवस्था देंगे। और अगर पाहन भी एब्सेंट रहेंगे दोनों में तो फिर महतो इनका शासन व्यवस्था को संभालेंगे। कुछ इस तरह से चलता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। महतो का मुख्य काम क्या होता था कि एक और काम है, महतो का मुख्य काम होता था कि गांव में सूचनाओं का आदान प्रदान करना, कि कब बैठक होनी है, कहाँ पे कौन सी व्यवस्था लागू करना है, या कौन सी व्यवस्था को कुछ नए कानून बनाए गए उसके बारे में, किसी को कुछ मीटिंग्स के में बुलाना है, या किसी भी तरह का कोई भी सूचना होता था तो ये महतो का क्या काम होता था कि उनको वहाँ तक पहुँचाना। ठीक है, उनको वहाँ तक हम लोग सूचना क्या करते थे, पहुँचा देते थे ये महतो। आगे बढ़ते हैं। गांव की बड़ी इकाई को पड़हा व्यवस्था है। ठीक है, गांव की बड़ी इकाई पड़हा व्यवस्था है। कई गांव लगभग 12 से 20 को मिलाकर बनता है। पड़हा के प्रधान को राजा कहा जाता है। देखिए इस तरह का जब गांव बनने लगा तो 12 से 20 गांव, 12 से 20 गांव जब मिल जाता था या मिल जाता है तो उसको पड़हा कहा जाता है। ठीक है, ये सभी को थोड़ा सा मैं फिर इरेज कर देता हूँ, फिर बताता हूँ। ठीक है, जब 20 गांव, 12 से 20 गांव अगर मिल गए तो मुंडा शासन व्यवस्था में उसको पड़हा कहा जाएगा, पड़हा। ठीक है, और इसके जो प्रधान होते थे वो राजा होते थे। ठीक है, राजा उनको बोला जाता था। कोई दिक्कत? आगे बढ़ते हैं। कुछ मुंडा क्षेत्रों में पड़हा राजा को मानकी भी कहा जाता है। देखिए ये और एक पॉइंट यहाँ पे बहुत ही आया। तो जितने भी पॉइंट्स हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे इम्पोर्टेंट है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पड़हा राजा ठाकुर, दीवान, पांडे, सिपाही, दरोगा की सहायता से काम को अंजाम देता है। यानी कि देखिए इन्होंने क्या हुआ, पड़हा राजा अपने नियुक्ति की, ठाकुर की की, दीवान के की, सब अपना अपना एक क्या वैकेंसी इन्होंने निकाला कि ये सब हमारे पोस्ट रहेंगे, ये ठाकुर रहेंगे, दीवान रहेंगे, सिपाही रहेंगे, दरोगा रहेंगे, लाल रहेंगे, ये सब हमारे पूरे व्यवस्था के, हम व्यवस्था में, शासन व्यवस्था में हमारे साथ रहेंगे और इनका बात सभी को मानना पड़ेगा। इन्होंने नियुक्ति किया।
ठीक है, तो अभी देखिए सबका हम लोग धीरे धीरे देखेंगे कि सबका क्या क्या काम था, ठाकुर का, दीवान का, लाल का, दरोगा का, है ना। तो ठाकुर पढ़ा राजा के सहायक होता था, ये जो ठाकुर है इनका असिस्टेंट होता था और इनका कर्मों में सहयोग करता था। कोई भी काम होता था, असिस्टेंट का जो काम होता है कि मेन काम में उनका सहायक होता था। ठीक है, अब दीवान के बारे में जानते हैं। दीवान क्या होते थे? तो दीवान पढ़ा राजा का मंत्री होता था। ये तो हो गया असिस्टेंट, असिस्टेंट अभी मैंने बताया असिस्टेंट, और ये क्या हो गए, ये आपके मंत्री हो गए, मंत्री का पोस्ट इनको मिला कि आप मंत्री हैं। ठीक है, उनके हुक्म की तालीम करता था और उनके हुक्म की तालीम किया जाता था। ठीक है, आगे बढ़े। दीवान दो तरह के होते थे, एक गढ़ दीवान, ठीक है, और एक राज दीवान। गढ़ दीवान मतलब गढ़ के अंदर क्रियाकलाप हो, यानी कि गढ़ का जो भी आपका यहाँ के 12 से 20 जो गांव मिलाया, तो किसी गढ़ के अंदर इसका जो भी क्रियाकलाप होता तो उसकी देखरेख में वो रहते थे। और राज दीवान क्या होते, गढ़ के बाहर, गढ़ के बाहर कुछ क्रियाकलाप अगर करना है, किसी से संपर्क करना है या किसी से व्यवस्था के बारे में कुछ बताना है या व्यवस्था के अकॉर्डिंग आपसे काम करना है, ठीक है, तो वो सब आपका राज दीवान का काम होता था। आगे देखते हैं पांडे, ये जो है पांडे का सभी तरह के कागजातों, ठीक है, जैसे हम लोग पंडित बोलते हैं, कागजात पढ़े लिखे, पढ़ने लिखने का उनका काम होता था, थोड़ा सा दान पत्र ये सब वो सब संभालते थे। तो सभी तरह के कागजातों और दस्तावेजों को संभाल कर रखने की जिम्मेवारी इनकी होती थी। और पढ़ा राजा के आदेश पर क्या होता था, पढ़ा राजा बोलते थे पंडित को या पांडे को, पांडे को बोलते थे कि आप नोटिस लिख के भेजो इनको, आपका नोटिस जाएगा, आप लिख के दो, वो फिर लेके जाएगा आगे, समझ रहे हैं। तो ये काम होता था पांडे का। आगे आते हैं सिपाही का जो काम होता था, सिपाही दीवान के आदेश पर गांव-गांव जाकर नोटिस देता था, नोटिस देता था गांव-गांव के जाके सिपाही की चलो तुमको बुलाया गया है, राजा ने तुम्हें याद किया है, ठीक है, आपको यहाँ पे प्रेजेंट होना है, आपके लिए एक सभा रखी गई है, आपको यहाँ पे देना है, ठीक है। और दरोगा जो होते थे वो सभा की कार्रवाई के दौरान लोगों को नियंत्रण करता, जैसे सभा बिठाया गया, यहाँ पे राजा बैठे, इधर दीवान बैठे, इधर सभी मंत्रीगण बैठे, मतलब जितने भी उनके नियुक्ति किए, तो यहाँ पे जितने भीड़ रहती थी उन भीड़ को कंट्रोल करते थे कौन, दरोगा। लाल जो होते थे वो सभा में वकील के भांति बहस, जैसे वकील आते हैं वकालत में, वकालत करते हैं, आते हैं यहाँ बहस करते हैं कि ये निर्दोष है, इनके ये दोषी है, इन्होंने ये किया वो किया, तो वो काम यहाँ पे सभा में लाल किया करते थे, ठीक है। इनकी भी तीन श्रेणी होती थी, एक होते थे बड़ लाल, एक होते थे मंझलाल और एक होते थे छोट लाल, ठीक है, यानी कि लाल छोटे इनको बोला जाता था। बड़ लाल मतलब जो सीनियर हुए बड़े, और मंझलाल जो मिडिल में हुआ यानी कि बीच के, और छोटे लाल जो बहुत ज़्यादा जूनियर है, जो जूनियर है। देखिए आगे बढ़ते हैं। पढ़ा के बड़ी इकाई राज होती थी।
ठीक है, अभी भी होती है। पढ़ा की बड़ी इकाई राज होती है जिसका प्रधान राजा कहलाता है। ठीक है, अभी हम लोगों ने बात भी किया। और कई पड़ाव को मिलाकर एक राज बनता है। ठीक है, जब पढ़ा सभा में मामले का निपटारा नहीं हो पाता तब राजसभा में वो मामला पहुंचता है, राज के यहाँ पे फिर जाता है। ठीक है, फिर राज में जाता है, जिन जिनको राजा जाके फिर संभालते हैं और राजा फिर उस मामले को वहाँ पे निपटारा करते हैं, जिसको निश्चित रूप से मानना पड़ेगा। किसी भी पक्ष में अगर उन्होंने वो दे दिया, राय दे दिया या डिसीजन दे दिया तो उनको उनको मानना ही पड़ेगा, कोई उनके ऊपर या कोई उनके खिलाफ नहीं उठ सकता है। ठीक है, दूसरे शब्द में राज <clears throat> राज्यसभा मुंडाओं के लिए उच्चतम न्यायालय के मतलब हाई कोर्ट के समान है ये। ठीक है, इसलिए उनके अगेंस्ट कोई नहीं बोल सकता था। तो यहाँ तक आपके एग्जाम से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थी इस munda janjati से रिलेटेड हम लोगों ने कवर किया है। और ये आपके एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से अगर आपने तैयारी नहीं भी किया है तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, और अगर आप तैयारी कर भी रहे हो तो आपके लिए रिवीजन के लिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए अभी तक जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, क्योंकि यहाँ पे JPSC का PT स्पेशल बैच तो लॉन्च हो ही गया है, यानी कि PT में सिलेक्शन पक्का तो होना ही है। साथ ही साथ हम लोग मेंस के भी प्रिपरेशन पे हम लोग ध्यान देंगे। और अदर हमारे बहुत सारे फ्री बैचेस हैं, एसएससी, एनटीपीसी ग्रुप डी का, ठीक है, बीपीएससी का, यूपीएससी आई जैसे बहुत सारे एग्जाम का हम लोगों का फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे कोर्स दिया जाता है। और जो नोट्स भी जो दिया जाता है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है यहाँ पे। तो आप इसके लिए भी आप यहाँ पे सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और ज़्यादा जितना ज़्यादा आप यहाँ पे बने रहेंगे आपको उतना ज़्यादा फ़ायदा होंगे, क्योंकि आपकी तैयारी अच्छी भी है तो आपको रिवीजन के लिए ये बहुत ही ज़्यादा ये सब क्लासेस एक शॉर्ट टर्म में रिवीजन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाली है। ठीक है, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में सिलेबस के कुछ नए बहुत ही बेहतरीन कुछ टॉपिक के साथ। और सीरियली वाइज हम लोग PT स्पेशल बैच ये है तो PT स्पेशल के अकॉर्डिंग हम लोग बात करेंगे, और PT के अकॉर्डिंग जितने भी पॉइंट्स आपके बहुत इंपॉर्टेंट होंगे उसको हम लोग धीरे-धीरे यहाँ पे देखते जाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you. इसी तरह तैयारी करते रहिए और पढ़ते रहिए, और इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए जल्दी से, और शेयर भी कर दीजिए, दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवा दीजिए। Thank you so much, all the very very best, thank you.